नमस्कार दोस्तों आपका यम्मित गनेश इलेक्टिकल में प्रावत है तो चलो दोस्तों आज हम सोलर AC के बारे में जानकारी लेते हैं बड़े काम का है ए नए जमाने का AC जितनी ज़्यादा गर्मी होगी उतना ज़्यादा कूल करेगा बिल ड्राइ बिजली का बिल सोलर AC में वे सभी विशेशताय मिलती है जो बिजली AC में होती है जैसे एटो स्टार्ट, टर्बो कूल, मोड, ड्राइ मोड, लिप मोड, अन और टाइमर, एटो क्लीन, स्पीड सेटिंग, लवर स्टेप एड़ेस्ट और रिमोट पर ग्लो बटन गर्मी तेजी से बढ़ रही है, मानसुन आने में अभी समय है, उससे पहले बहत गर्मी बढ़ रही है, एसे में air conditioner की मांग तेजी से बढ़ रही है, बाजार में एक से एक व्रांट के AC मिल रहे है, कुछ कम तो कुछ जादा कीमत वाले, लेकिन सवाल बिजली बील का है, प इसी में एक विकल्प है solar AC जी हाँ नाम से स्पष्ट है कि इसे solar panel से चलाया जा सकेगा इससे बिजली बिल बचेगा solar air conditioner को solar AC भी खते है यह solar power पर चलने वाला AC है जिसे hybrid solar air conditioner कहा जाता है hybrid इसलिए कहते है क्योंकि यह solar power के साथ बिजली पर भी चलता है कभी धूप नहों तो बिजली का सहारा लेकर इसे चला सकते है यह खास तरह का AC बैटरी पैक पर भी चलता है जो solar power से चार्ज होता रहता है जब solar power खत्म हो जाए तो बैटरी पैक की मदद से AC चला सकते है तीन मोड पर चला सकते है इस AC में खास पाद 5 स्टार रेटिंग है यानि कि solar power और बिजली की खपत बहुत कम करता है solar panel से यह इस AC बहुत की किपायती दर पर बेचा जा रहा है इसका काम बिजली से चलने वाले AC की तरह है या ठंडा भी उतना ही करता है जितना बिजली पर चलने वाले AC करते है बस पावर मोड का फरक है या पूरी तरह से solar आधारित उज्जा पर चलता है बिजली पर चलने वाले AC केवल electricity grid से चलते है जबकि hybrid AC के साथ तीन माद्योंग से चलता है पहला solar power, दुसरा solar battery bank और तिसरा electricity grid कीमत की बात करें तो एक टन पलीट solar air conditioner की कीमत 99,000 रुपे है वही 1.5 टन solar AC का दाम 1,39,000 है जिसमें solar panel, solar inverter और उससे जुड़े सभी सामान मिलते है आईए इसकी खासियत के बारे में जानते है प्रातमिक्ता के आदार पर यह AC पहले solar power पर चलेगा इसी दोरान AC से लगा solar panel solar battery bank को चार्ज करेगा जब धूब न हो तो solar battery bank का इस्तमाल कर सकते है कभी कभी धूब तेज न होने पर भी solar panel से बीजली पैदा नहीं होती ऐसे में battery bank काम आएगा अगर AC का काम battery bank से नहीं चल पा रहा है यानि कि battery bank भी चार्ज न हो तो AC अपने आप बीजली से चलने लगेगा जून 2021 में कि अपडेट लिस्ट के मुताबिक अभी दो range में solar AC आ रहे है एक 99,000 में और दुसरा 1,39,000 में पैडिश रेनी का AC 1500 वैट विजली की खपत करता है जब कि दुसरी श्रेनी का AC 2500 वैट विजली की खपत करता है अगर आपके room का size 82,120 वर्ग फूट है तो एक टन का AC खरीच सकते है वन टन के AC में कई खासिये थे विशिश्टाए है अगर वन टन का AC लगाना है तो उसकी विशिश्टाए जरूर जाने चाहिए इस तरह के AC की वारंटी 5 साल की है और solar panel 25 साल के वारंट के साथ मिल रहे है ठीक ऐसी ही विशिश्टाए 1.5 टन AC की भी है कहा लगाए solar AC solar AC इलाकों के लिए बेतर है जहां का मोसम गर्म और नमी वाला हो जिन इलाकों में बिडली कम मिलती है या हमेशा बिडली जाने की समस्या होती है वहा solar AC लगाना सही होगा solar AC जब चलता है तो वह grid electricity की बचत करता है इससे grid पर दबाव कम होता है साथ ही customer को बिडली बील का जटका नहीं लगता बिना पैसे में ठंडी हवाय मिलती रहती है solar AC grid power की खपत को 100% तक कम करता है grid power जिवाशम इंदन से तयार होता है ऐसे में solar AC जिवाशम इंदन की बचत के साथ प्रदूशन घटाता है यह AC पूरी तरह से mobile app के सहारे चलाता है remote का जंजट नहीं है साथ ही इसका रकरकाव और मरम मत्ती का खर्चब होता कम है यह है खास विशिष्टाए solar AC में भी वे सभी विशिष्टाए मिलती है जो बिजली AC में होती है जैसे एटो स्टार्क, टर्बो कुल मोड, टर्बो कुल मोड, ड्राइव मोड, स्लीप मोड, ऑन ओफ टाइमर, आटो क्लीन, स्पीड सेटिंग, लवर स्टेप एज़ेस्ट और रिमोट पर ग्लो बटन solar AC को भी सभी सरकारी परिक्षोनों से अनुमती मिल गई है AC का कंप्रेसर सबसे ज़्यादा बिजली खपत करता है इसी के देखते हुए solar AC में DC MPPT ड्राइव कंप्रेसर लगाया है यह कंप्रेसर कूलिंग और हीटिंग ओपरेशन में बिजली की खपत कम करता है इस AC को solar बैटरी पर आराम से 4 रंटे तक चला सकते है आज के दिन में वीडियो कॉन, LG, सैमसंग और वीगार जैसी कंपणिया solar AC बना रही है इसी तरह नए वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद दोस्तो